तो दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आप लाइव में मुझसे पूछते हो कि सर आप बोलते हो कि इस इस पॉइंट से market ऊपर जाएगा, इस पॉइंट से market नीचे आएगा, तो किस बेसिस पे आप बताते हो? काफ़ी लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे। तो बिल्कुल जो बड़े प्लेयर्स होते हैं ना वो ऑप्शन सेलिंग करते हैं, ठीक है। market चलता है ऑप्शन सेलिंग की वजह से। तो market में ऑप्शन सेलिंग आपको देखनी होगी कि कौन से पॉइंट पर market में बायर ज़्यादा है, कौन से पॉइंट पर market पे सेलर ज़्यादा है। तो आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा कि किस तरह से आप सिंपल से यहाँ पर एक पॉइंट बनाओगे कि इस पॉइंट पर काफ़ी ज़्यादा बायर है, इस पॉइंट पर काफ़ी ज़्यादा सेलर है, तो market यहाँ तक आएगा, फिर से यहाँ से बाउंस होके ऊपर जा सकता है। तो ये सब चीज़ें आप कहाँ देखोगे, किस तरह से देखोगे, तो काफ़ी लोग इस तरह का कंटेंट बना के कोर्स बेच रहे हैं, ठीक है। तो यह ये, ये जो स्ट्रैटेजी मैं आपको बिल्कुल फ्री में सिखा रहा हूँ, इसके लिए बस मुझे एक आपकी हेल्प चाहिए कि आप इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अच्छा सा कमेंट कर देना वीडियो अगर आपको पसंद आया। तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर दी। सबसे पहली बात, market किन, तो यहाँ पर मैं इसे छोटा कर देता हूँ, ठीक है, रुक जाओ, यहाँ पर ये बराबर से एडजस्ट कर देता हूँ, रुक जाओ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ओके, ठीक है। हाँ, तो market चलता है ऑप्शन सेलर के वजह से, ध्यान से सुनना सारे लोग, market चलता है ऑप्शन सेलर के वजह से। तो market में ऑप्शन सेलर कहाँ पर एक्टिव है, कहाँ पर नहीं, कहाँ पर ज़्यादा कॉल राइटिंग हुई है, कहाँ पर ज़्यादा पुट राइटिंग हुई, एक बेसिक कंसेप्ट आपका क्लियर करना चाहता हूँ कि market में हम लोग ऑप्शन बाइंग करते हैं, ठीक है, आप लोग हम लोग सारे लोग ऑप्शन बाइंग करते हैं। जब आप यहाँ पर ऑप्शन बाय करते हो कि यहाँ पर आप कॉल खरीद लो तो market ऊपर जाएगा, आपको प्रॉफिट होगा। यहाँ पर अगर आपने पुट खरीद लिया, market नीचे जाएगा तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। ये सब बेसिक चीज़ें, ये हो गया ऑप्शन बायर के लिए। और लेकिन ऑप्शन सेलर के लिए इस तरह नहीं रहता। यहाँ पर मान लो कोई भी एक स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट कर लेगा, निफ्टी फिफ्टी का पचास पचास पॉइंट का हर एक डिफरेंस होता है स्ट्राइक प्राइस, ठीक है। यहाँ पर अभी चल रहा है उन्नीस हज़ार छः सौ सत्तर के आसपास अभी निफ्टी फिफ्टी चल रही है, तो इसका पचास पॉइंट का डिफरेंस क्या आएगा, उन्नीस हज़ार सात सौ का पचास पॉइंट का डिफरेंस। इसके नीचे का पचास पॉइंट का डिफरेंस क्या आएगा, उन्नीस हज़ार छः सौ पचास। यहाँ तक अगर समझ में आ रहा है तो आप काफ़ी कुछ सीख गए, ठीक है। तो बस यहाँ पर पचास पचास पॉइंट का डिफरेंस है, इसके बीच में कहाँ यहाँ पर market रहने दो, यहाँ पर market रहा, यहाँ पर रहा, कोई भी जगह पर market अभी चल रहा हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पर पचास पचास पॉइंट का ऊपर का डिफरेंस, पचास पॉइंट का नीचे का डिफरेंस एट द मनी में रहा, तो ये एट द मनी में अभी, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन सेलर क्या करते हैं, तो सिंपल इस वाली स्ट्राइक प्राइस पे उन्नीस हज़ार सात सौ पे क्या करेंगे कि इसके नीचे अगर market रहा तो मुझे प्रॉफिट होगा, market को इसके नीचे ही रहने देना, इसके ऊपर नहीं जाने देना। तो क्या करेंगे, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कॉल को सेल कर देंगे, ठीक है। कॉल को यहाँ पर बाय नहीं करेंगे, कॉल को यहाँ पर सेल कर देंगे। तो क्या होगा, market इसके नीचे रहेगा एक्सपायरी तक, तो उन्हें वो जो प्रीमियम डीके होता है उन्हें प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है, उन्हें जो प्रीमियम डीके होता है उन्हें प्रॉफिट हो जाए। तो market जित, जितना यहाँ से नीचे जाएगा उसका प्रॉफिट होगा, तो market को यहाँ से ऊपर नहीं ले जाने देंगे। सेम उसी तरह से मान लो एक जोन बनाए नीचे की तरफ कि market इसके ऊपर रहना चाहिए, इसके नीचे नहीं जाना चाहिए, उन्नीस हज़ार छः सौ पचास के नीचे नहीं जाना चाहिए। तो वो लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर पुट को सेल कर देंगे, क्या करेंगे, पुट को सेल कर देंगे। तो उससे क्या होगा, उन्हें काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होगा जब market इसके ऊपर रह जाए, ठीक है। एक्सपायरी से पहले market यहाँ पर ऊपर रहे, एक्सपायरी से पहले चाहे यहाँ पर भी क्लोज हो जाए, लेकिन इसके नीचे नहीं जाना चाहिए। यानी कि market को कौन हैंडल करता है, ऑप्शन सेलर हैंडल करते हैं। सिंपल कॉल को सेल कर देते हैं, पुट को सेल कर देते हैं। सिंपल एक ऑप्शन बाइंग जैसा ही है, कुछ यहाँ पर ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। सिंपल से आपको समझना है, ज़्यादा कुछ ज़्यादा प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं, कुछ एडवांस चीज़ नहीं बता रहा हूँ, सिंपल सी चीज़ बता रहा हूँ। सबसे बड़ी बात तो आपको ये कहाँ पर मिलेगा, कहाँ पर आप इसे देख सकते हो कि यहाँ पर ऑप्शन बाइंग है, यहाँ पर ऑप्शन सेलिंग ज़्यादा है, कौन से पॉइंट पर काफ़ी ज़्यादा लोगों ने बाय कर लिया है, कौन से पॉइंट पर ऑप्शन सेल कर लिया है। तो सिंपल तरीके से आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है। सिंपल तरीके से गूगल पे आपको जाना है। गूगल पे जाके आपको यहाँ पर फर्स्ट यहाँ पर करके दिखाता हूँ, ठीक है। गूगल पे आपको ट्रेडिंग टिक एक वेबसाइट है, ट्रेडिंग टिक, सिंपल आपको यहाँ पर डाल देनी है ट्रेडिंग टिक इस तरह से, और ये फर्स्ट वाला जो ऑप्शन आएगा इसे आप सिलेक्ट कर लेना इस तरह से। तो यहाँ पर आपको ये तो मेरा साइन साइन इन किया हुआ है, तो आपको सिंपल साइन इन करना कर लेना है कोई भी एक जीमेल आईडी से, ठीक है। आपके पास कोई भी एक जीमेल आईडी है उससे आप साइन इन कर लेना। सिंपल साइन इन करके बाद आपके पास इस तरह से पेज दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रैटेजी दिखाई देगी, लेकिन आपको जो काम में लेनी है सबसे जो इंपॉर्टेंट रहेगी कॉल वर्सेस पुट, दोनों का कॉल वर्सेस पुट वाला ये जो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना, इस पर आप सिंपल से क्लिक कर दो। बस यहाँ पर आपने क्लिक कर दिया तो आप यहाँ से सारा कुछ डाटा देख सकते हो कि कौन से पॉइंट पर ऑप्शन बायर है, कौन से पॉइंट पर ऑप्शन सेलर है। पचास पचास पॉइंट का डिफरेंस रहता है निफ्टी फिफ्टी में। तो सिंपल यहाँ पर आपको सिंबल दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको निफ्टी फिफ्टी सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको बैंक निफ्टी देख सकते हो, फिर निफ्टी, मिन निफ्टी, सारे इंडेक्स यहाँ पर आप देख सकते हो। तो सिंपल हम यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी सिलेक्ट कर लेते हैं। डेट तो कोई टेंशन नहीं, market अगर चल रहा है आज का market, आज की तारीख यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपको दिखाई देगी, सिंपल सा है, ठीक है। ये सिंपल आपको वो चेंज ही रहने देना, इसे कुछ यहाँ पर आपको चेंज नहीं करना। और सबसे important point, range start range end, यानी कि इन दोनों के बीच में हमें देखना है। तो सिंपल सा है, दोनों का जो रेंज अगर आप देख रहे हो, दोनों का स्ट्राइक प्राइस सेम रखना। तो सबसे पहले हमें क्या देखना है कि यहाँ पर उन्नीस हज़ार सात सौ का देखना है कि market इसके ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, ठीक है। तो कैसे पता करेंगे हम, सिंपल सा यहाँ पर हमें उन्नीस हज़ार उन्नीस हज़ार यहाँ पर सिंपल यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हो उन्नीस हज़ार सात सौ यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना, और यही स्ट्राइक प्राइस आप यहाँ पर भी डाल दो उन्नीस हज़ार सात सौ इस तरह से दोनों डाल दिया, स्टार्टिंग रेंज एंड एंड। इस पॉइंट पे हमें देखना है कि यहाँ पर सेलर ज़्यादा है या फिर बायर ज़्यादा है। तो सिंपल इसे नीचे स्क्रॉल डाउन करना तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा, ठीक है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि किस तरह से यहाँ पर कॉल वाले ज़्यादा है या पुट वाले ज़्यादा है। तो सबसे ऊपर आपको दिखाई दे रहा है ये कॉल वाला ऑप्शन, ये वाला हो गया पुट वाला ऑप्शन, यानी कि ये हो गया कॉल वाला ऑप्शन। तो सबसे बढ़िया बात कि यहाँ पर कॉल वाले राइटर्स ज़्यादा है, ठीक है। यहाँ पर ये जो ये जो आपको एरो दिखाई दे रहा है ना, ये जो क्या बोलते हैं, ये जो कैंडल आपको दिखाई दे रही है ना, ये तो रेड दिखाई दे रही है, इसका कोई मतलब नहीं कि रेड ग्रीन कुछ भी हो, ये सिर्फ एक कॉलम दिया है आपको, ठीक है। ये वाला कॉलम आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटर है। यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर ये जो हर एक मिनट पे पाँच पाँच मिनट पे चेंज होता है, हर पाँच मिनट पे आप देख सकते हो कि कॉल राइटर बढ़ रहे या फिर पुट राइटर बढ़ रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस वाले पॉइंट पर <coughs> इस वाले पॉइंट पर दोनों सेम थे, कॉल राइटर यहाँ से बढ़ना शुरू किए तो कॉल राइटर काफ़ी ज़्यादा यहाँ से बढ़ गए क्योंकि market को इसके नीचे ले जाने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है। market को इसके नीचे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटर बढ़ चुके। इस वाले पॉइंट पर कॉल राइटर और ये वाला पॉइंट होता है अपना पुट राइटर। पुट राइटर बिल्कुल अपनी पोजीशन को यहाँ पर एग्जिट कर दिए, यानी कि उन्होंने सारा माल अपना बेच दिया। ये जीरो जीरो परसेंट होता है, इसके नीचे बिल्कुल अगर चला गया कॉल वाला हो या पुट वाला हो तो अपनी पोजीशन को यहाँ पर एग्जिट कर दे। तो उन्नीस हज़ार सात सौ पे क्या हमें पता चल रहा है, इस डाटा को देख के क्या पता चल रहा है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटर है, यानी कि market यहाँ पर इस वाली जगह पर काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटिंग की है। तो इसका मतलब है कि market इसके नीचे ही रहना चाहिए, इसके ऊपर नहीं जाना चाहिए। जो कॉल राइटर ऑप्शन सेलर है ना, उन लोगों का कहना है कि market इसके नीचे ही रहना चाहिए, इसलिए market आज पूरा दिन नीचे की तरफ भी ट्रेड किया, ऊपर की तरफ बिल्कुल नहीं जा पाया, ठीक है। यानी कि हर एक जगह पर यहाँ पर सेलर थे market में, तो market को पूरी तरह से यहाँ नीचे की तरफ दबा रहे थे। तो ये चलता है किस किससे चलता है, market ऑप्शन बायर और ऑप्शन सेलर के बीच में चलता है, ठीक है। अभी कल के लिए क्या रहेगा, ठीक है, सॉरी अभी तो आप ये वीडियो बाद में भी देखोगे, लेकिन सिंपल सा आप यहाँ पर तो देख लिए स्ट्राइक प्राइस का, लेकिन या इस स्ट्राइक प्राइस का भी देखना होगा कि इसके नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, ये भी तो हमें देखना होगा। उन्नीस हज़ार छः सौ पचास का देख लीजिए, उन्नीस हज़ार छः सौ पचास का, तो सिंपल यहाँ पर जाना और उन्नीस हज़ार छः सौ पचास सेलेक्ट कर लेना, इस पर भी उन्नीस हज़ार छः सौ पचास सेलेक्ट कर लेना, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि क्या हो रहा है दोनों में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर कॉल राइटर्स कम है, पुट राइटर ज़्यादा है। समझ में आ रही बात, कॉल राइटर्स कम है, पुट राइटर ज़्यादा है, लेकिन दोनों में मेजर डिफरेंस देखो, मेजर डिफरेंस बड़ा होना चाहिए, छोटा डिफरेंस हुआ तो कुछ यहाँ पर फर्क नहीं पड़ता, मेजर डिफरेंस बड़ा होना चाहिए, यानी कि ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है ये बड़ा सा, यानी कि फिफ्टी परसेंट इन दोनों के बीच फर्क होना चाहिए, यानी कि ये जो कॉल राइटर है ना, ये फिफ्टी परसेंट से नीचे अगर रहता ना, यहाँ तक इसके ये कैंडल है ना, इस कैंडल के जस्ट आप इसके नीचे अगर रहते ना तो फर्क पड़ता है कि market में काफ़ी ज़्यादा पुट राइटर है, ठीक है। ये भी, ये आप ये भी मान सकते हो कि यहाँ पर भी इक्वल है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं, ठीक है। इस तरह से आप मान सकते हो इक्वल है, दोनों में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। स्टार्टिंग में अगर आप देखोगे नौ बज के पच्चीस मिनट, नौ बज के बीस या पच्चीस मिनट पे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पुट राइडर बढ़ रहे थे, यानी कि market को ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे थे इस वाले पॉइंट से, ठीक है।
पुट राइटर बढ़ रहे थे, बढ़ रहे थे, बढ़ रहे थे, लेकिन एक पॉइंट आया कि उनका भी कॉन्फिडेंस कम हो गया और market यहाँ से नीचे आने लग गया, तो उन्होंने भी अपना माल कम करना शुरू कर दिया। एक टाइम ऐसा आया कि दोनों के सेम अपनी पोजीशन बना ली, बिल्कुल इक्वल कर ली, ठीक है। और market एंड होते होते market में क्या किया कि कॉल राइटर की कॉल राइटर अपना बढ़ा लिया, ठीक है। ये वाली कॉल राइटर ने अपना पोजीशन बढ़ा ली और पुट राइटर ने थोड़ा सा माल यहाँ पर फिर से बेच दिया। यानी कि ये जो पॉइंट आता है ना, इससे हमें समझ में आता है कि इस वाले पॉइंट पर थोड़ा इंडिसीजन सा होगा, क्योंकि यहाँ पर कॉल और पुट दोनों राइटर बैठे हैं। अगर कॉल राइटर हैवी हो जाएंगे तो market को गिराएंगे और पुट राइटर हैवी हो जाएंगे तो market को ऊपर ले जाने की कोशिश करेंगे। तो इससे क्या होता है कि ऐसे लैंडिंग होती है, तो वो जो पोजीशन आपने निकालते हैं ना, उसके वजह से एक बड़ा सा मोमेंटम आता है। इसलिए यहाँ पर कॉल राइटर पुट राइटर देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप इन बैंक निफ्टी में भी देख सकते हो, निफ्टी फिफ्टी में, फिन निफ्टी में। सिंपल सा आपको 50-50 पॉइंट का डिफरेंस रख के वो वाला आपको कॉल वाला पुट वाला दोनों पोजीशन ऑप्शन सेलिंग से देखना होता है, ठीक है। market में सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप बस इस बेसिस पे मत market को देखो कि कैंडल क्या चल रही है, ग्रीन ग्रीन बन रहा है तो ग्रीन में क्या होगा, रेड में क्या होगा। तो इस तरह से अगर आप market को देखोगे ना तो आपको काफ़ी बार ये लगेगा कि market यहाँ से ऊपर चला जाएगा, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि कॉल राइटर अगर ज़्यादा रहा उस वाले पॉइंट पर तो market को नीचे गिरना ही गिरना है, क्योंकि market चलता है ऑप्शन सेलिंग के वजह से। ऑप्शन सेलर अगर ज़्यादा रहे तो market को नीचे गिरा के ही रहेंगे, बस आपको ये लालच दिलाएंगे कि market कुछ टाइम तो ऊपर की तरफ ले जाएंगे, आपका प्रॉफिट भी दिखाएंगे, लेकिन market जिस तरह से नीचे आएगा ना आपका सारा का सारा प्रीमियम डीके हो जाएगा और आपको लॉस हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप सिंपल ट्रेडिंग टिक की एक वेबसाइट है, वहाँ पर जाकर आप सिंपल से साइन इन कर लेना। साइन इन करने के लिए कुछ भी ज़्यादा आपको सिंपल सा कोई भी एक ईमेल आईडी आप न्यू स्टार्ट कर लो, या फिर आपकी कोई भी पुरानी ईमेल आईडी हो वहाँ से आप यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू का ट्रेडिंग टिक के आप ये सिंपल से साइन इन करके यहाँ पर डाटा देख सकते हो। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और ऐसे ही कंटेंट देखने के लिए आप हमें बेल आइकन को ऑन कर लेना, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। और ध्यान रखना, ट्रेडिंग करते वक्त आपको हमेशा ध्यान रखना होता है कि हर एक जगह पे बाय, हर एक जगह पे सेल नहीं करना होता है। आपको oi data भी देखना है, ट्रेडिंग व्यू का पिछला डाटा भी देखना होता है, सपोर्ट रेजिस्टेंस भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं इस बात के लिए, क्योंकि market में सपोर्ट पे और रेजिस्टेंस पे अगर oi data बढ़ रहा है तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि market वहाँ से रिवर्स हो जाए या फिर उससे गिर जाए। तो ये बात आपको हमेशा से ध्यान रखनी होगी, ठीक है। ठीक है, मिलती है अगले वीडियो में। तो।